अगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है आप डेटा एंट्री ऑपरेटर यानी बावू बनना चाहते हैं या अकाउंटेंट आप टेली का अधूरा ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप accountant या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोज को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोज को क्रमानुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्लेलिस्ट द्वारा टैली की इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम टैली का परिचय देंगे इसे सिखाने के उत्तेश्य और शिक्षन के आधार इत्यादी के बारे में जानेंगे चलिए अब आपको टैली का परिचय दे देते हैं किसे भी बिजनस को ठीक ढंग से चलाने के लिए उससे लाब कमाने के लिए ये आवश्यक है कि हम सही तरीके से उसका हिसाब किताब रखें पहले ये काम पूरी तरह से मैनुवल होता था यानि हिसाब बही खातों में हाथ से लिखे जाते थे वर्तमान में अकाउंटिंग से संबंधित पूरा काम कम्पिटर की साहता से हो रहा है साथ ही व्यवसाय से संबंधित अधिक्तम गति विधियां भी कम्पिटर की साहता से ही संचालित की जा रही है पहले हम जो मैनुवल अकाउंटिंग कई घंटों या कई दिनों तक करते थे अब वो computer की सहायता से बिना किसी गलती के कुछ ही मिंटों में हो जाती है भारत में GST लागू होने के बाद तो इस field में अपार संभावनाएं पैदा हो गई है computer पर accounting करने के लिए हमें accounting software के मदद लेना होती है और Tally उसी प्रकार का एक software है Tally accounting software की सबसे खास बात ये है कि इस पर काम करना बहुत ही आसान है भारत और बाहर के कई देशों में ये सबसे ज्यादा लोग pre accounting software है हम आपको Tally ERP9 पर काम करना सिखाएंगे Tally सिखानी का हमारा पहला उद्देश्य तो ये है कि जो commerce background के या बिना commerce background के व्यक्ति है उनको computer accounting सिखाई जाए जो commerce के विद्यार्थी है या commerce background के है उनको तो commerce की basic जानकारी होती है उनके लिए computer पर accounting करना आसान भी होता है पर हमारा उद्देश्य ये है कि जो बिना commerce background के व्यक्ति या विद्यार्थी है वे भी इन वीडियोस को देख करके टैली पर आसानी से computer accounting करना सीख सकें हमारा दूसरा उद्देश्य है रोजगार प्राप्ति में सहायता प्रदान करना ऐसे लोग जो बहुत ज्यादा पढ़ाई नहीं कर पाए हैं वो भी अगर computer accounting सीख लेते हैं तो accounting का काम कर सकते हैं इस प्रकार से टैली उनको रोजगार प्राप्त करने में सहायता प्रदान करता है चुकि पहले manual accounting होती थी तो जो लोग शुरू से manual accounting करते आये हैं उनको computer पर accounting करना थोड़ा सा कठिन लगता है हाला कि उनको accounting कैसे करना है ये तो आता है पर computer accounting कैसे किया जाए या टैली software का उप्योग करके accounting कैसे किया जाए ये नहीं आता है उनको भी इससे सहायता मिल जाए ये हमारा उदेश्य है साथ ही अगर आपका अपना कोई छोटा मुटा बिजनस है तो उसकी accounting आप स्वयम कर सकें उसमें भी ये वीडियोज आपकी मदद करेंगी यहां हमरा टैली सिखाने का अधार है simplicity यानि सरलता हमसे कोशिश की है कि टैली को एक सिरे से ना सिखाते हुए जो सरल चीज़े हैं वे पहले सिखाई जाएं जैसे कि स्कूल में जब कोई छोटा बच्चा जाता है और उसको ABCD लिखना सिखाया जाता है तो सबसे पहले ये ध्यान रखा जाता है कि शुरू में A से लेकर Z तक ना सिखाते हुए जो अक्षर उसके लिए बनाना आसान होते हैं वो पहले सिखाय जाते हैं और Relatively जो थोड़े कठिन हैं वो बाद में सिखाय जाते हैं उसी तरह हमने भी Tilly सिखाने का अधार सरलता को रखा है जो चीज़ें सरल हैं वे पहले सिखाई जाएं और फिर धीरे धीरे कठिन की और बढ़ा जाए इसलिए हमने shortcut जिसमें कठिनाईया या complexity ज्यादा हो उसके स्थान पर थोड़ा long route लिया है हमने कोशिश की है कि भले ही रास्ता थोड़ा लंबा हो पर आसान हो और आपको टेली software पर काम करना सरल लगे हम आपको fear free यानी भैरहित बनाना चाहते हैं टेली पर काम करने में आपको डर ना लगे, घबराहट ना हो या ऐसा ना लगे कि टेली सीखना बहुत मुश्किल काम है इस आधार को ध्यान में रखते हुए हमने अपनी वीडियोस को इस तरह से बनाने का प्रयत्म किया है कि ये simple हो, ज्यादा explanatory हो, जिसमें कि अच्छे से सभी बाते समझाई गई हो जैसा कि अभी हमने आपको बताया, टेली सिखाने का हमारा आधार सरलता यानी simplicity है और इसी आधार पर हमने टेली सिखाने के काम को अलग-अलग स्तर यानी levels में बाट दिया है पहला है basic level basic level की कुछ वीडियोस में हम आपको बताएंगे कि accounting क्या है, इसका basic क्या है, इसके आधार पर काम कैसे किया जाता है और इसके बाद हम टेली पर काम प्रारंप करेंगे, जिसमें टेली से संबंधित सरल पर आवश्यक जनकारिया होंगी यहाँ पर हम टेली में बहुत ज्यात गहराई में नहीं जाएंगे बेसिक लेवल पर आप जो सीखेंगे, उससे आपको पता चलेगा कि टेली सॉफ्ट्वेर को यूज करना इतना कठिन नहीं है जितना लोग समझते हैं यह बड़ा ही आसान है दूसरा लेवल है, इंटरमीडियट लेवल इस लेवल पर अकाउंटिंग के वे सारे काम आ जाएंगे जोकि एक अकाउंट के तौर पर आपको रेगिलरली करना होते हैं यानि जिस तरह से किसी भी बिजनेस का अकाउंट मेंटेन करना होता है, वो सारी बातें आप इस लेवल पर सीख पाएंगे तीसरा है Advanced Level इसमें Managerial Level पर काम आने वाली जानकारियां होंगी यह उन लोगों के लिए भी उप्यूक्त है जिनका खुद का बिजनस है और वे इस लेवल में सिखाई जाने वाली रिपोर्टिंग सीख कर अपने बिजनस की पूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे अकाउंटिंग की परिभाशा, Double Entry System क्या है, अकाउंट्स क्या होते हैं, वो कितने प्रकार के होते हैं और कुछ अनने परिभाशाएं